बेहद ही controversial actress Sherlyn Chopra को लेकर आज हम आपको कुछ खास बातें बताने जा रहे हैं। Sherlyn Chopra entertainment industry का एक ऐसा नाम है जिन्होंने अपने काम से कम और विवादों में आने के कारण ज़्यादा नाम कमाया है। लेकिन विवादों में घिरने के बावजूद भी Sherlyn Chopra की fan following में कोई खास फर्क नहीं पड़ता। शर्लिन की खूबसूरती ही ऐसी है कि उनके चाहने वालों की संख्या कभी कम नहीं हुई। प्यार का महीना कहलाने वाले फरवरी में हैदराबाद में जन्मी Sherlyn Chopra को आज बॉलीवुड से लेकर टीवी इंडस्ट्री में खास पहचान मिली है। Sherlyn Chopra अक्सर ही अपने द्वारा दिए गए स्टेटमेंट्स को लेकर चर्चाओं में बनी रहती हैं। हैदराबाद में ही पली बड़ी शर्लिन ने कभी ये नहीं सोचा होगा कि वो बॉलीवुड इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम बन जाएंगी। शर्लिन ने हैदराबाद में रहकर पहले अपनी पढ़ाई पूरी की और उसके बाद निकल पड़ी वो माया नगरी की ओर, जहां उन्होंने अपने सपनों को एक नई उड़ान दी। शर्लिन के परिवार के बारे में बात करें तो उनके पिता क्रिश्चियन हैं, वहीं उनकी मां एक मुस्लिम परिवार से ताल्लुक़ रखती हैं। भूरी भूरी आंखों वाली शर्लिन बला की खूबसूरत हैं, लेकिन इसके साथ ही शर्लिन ही वो एक्ट्रेस हैं जिन्होंने रियलिटी शो बिग बॉस में सबसे ज़्यादा controversies हासिल की थी। शर्लिन 2003 में बिग बॉस के घर में आई थी और यहाँ आकर उन्होंने जो तहलका मचाया था, उसके बाद से ही शर्लिन को अच्छी खासी शोहरत मिली। जुलाई 2012 में शर्लिन पहली भारतीय अभिनेत्री बनी थी जिन्होंने प्लेबॉय मैगजीन के लिए न्यूड होने का प्रस्ताव रखा था। इसके साथ ही एक खास बात और है जो बेहद ही कम लोग जानते हैं शर्लिन के बारे में, और वो ये है कि शर्लिन का असली नाम मोना चोपड़ा है। इस नाम से उन्हें जानने वालों की संख्या बेहद कम है। Sherlyn Chopra को उनकी बोल्ड फिल्म कामसूत्र थ्री और दिल बोले हड़प्पा में रानी मुखर्जी के साइड रोल के लिए जाना जाता है। लेकिन एक्टिंग के अलावा शर्लिन को घूमने और किताबें पढ़ने का भी काफ़ी ज़्यादा शौक़ है और किताबें पढ़ने के साथ ही अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर भी वो हमेशा ये शेयर करती रहती हैं कि वो कहाँ जा रही हैं और क्या कर रही हैं। उनका एक्टिविटी स्टेटस उनके फैंस आसानी से उनके सोशल अकाउंट्स पर देख सकते हैं।
इसके साथ ही शर्लिन एक फिटनेस फ्रीक मॉडल हैं। अपने फिगर को मेंटेन रखने के लिए शर्लिन काफ़ी मेहनत करती हैं। शर्लिन योग और जिम के माध्यम से अपने आप को फिट रखी हुई हैं। लेकिन फ़िलहाल तो शर्लिन हर प्लेटफॉर्म से दूरी बनाई हुई हैं। लेकिन अब इसके साथ ही चर्चा ये भी है कि वो जल्द ही किसी बड़े प्रोजेक्ट के साथ धमाकेदार वापसी कर सकती हैं।